आप सभी लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि कोरोना महामारी ने किस तरह से लोगों को प्रभावित किया हुआ है। आपको भारत में देखिए आप लोग कि कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिलेगा जिसका कोई रिश्तेदार हो या परिवार में हो या दोस्त हो, वो इस कोरोना महामारी से प्रभावित नहीं हुआ हो। और आर्थिक रूप से देखिए आप लोग कि हर परिवार में आप देखिए आर्थिक स्थिति उसकी बिगड़ी हुई है। और आप सभी को ये भी मालूम होगा कि कोरोना से आप कहिए कि कई बच्चों के माँ बाप को भी छीन लिया है। अब बात आती है कि उनकी देखभाल तो हो सके, उनकी पढ़ाई लिखाई का काम तो चल सके, उनकी स्वास्थ्य व्यवस्था तो ठीक हो सके। इसलिए केंद्र सरकार ने एक योजना लाई है, पीएम-केयर फॉर चिल्ड्रन योजना। इसके तहत क्या होगा कि उनकी सुरक्षा भी की जाएगी, उनकी शिक्षा व्यवस्था भी की जाएगी। और आपकी कई राज्य सरकारों ने भी उन्हें लाभ देने की बात की हुई है। लेकिन फिलहाल इस योजना के बारे में आप लोग सामान्य जानकारी याद रख लीजिए, हो सकता है इससे क्वेश्चंस बन जाए। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें आपको एशिया में देखने को मिलेगा हमारा प्यारा भारत। और कोरोना महामारी की उत्पत्ति हुई थी आपकी चाइना से, ये दिखाई भी दे रहा होगा आपको चाइना, ठीक है। ये आपके पड़ोसियों को भी देख सकते हैं, श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। और आप कह सकते हैं कि दुनिया भर में कोरोना महामारी ने प्रभाव अपना छोड़ा है। और अभी भी आप देख रहे हैं कि अभी कोई ख़त्म नहीं होगी, तो अभी भी आप लोगों को अपनी सुरक्षा, अपने परिवार की सुरक्षा रखनी है। तो सरकार ने कोविड नाइन्टीन के कारण अनाथ हुए सभी बच्चों के लिए एक विशेष पीएम-केयर फॉर चिल्ड्रन योजना की घोषणा की है। और साथ में ही आपने देखा है कि सर्वोच्च न्यायालय ने जिला अधिकारियों को राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा निर्मित बाल स्वराज पोर्टल पर ऐसे बच्चों का विवरण प्रदान करने का आदेश दिया है और जिन्हें देखभाल और सुरक्षा की आवश्यकता है। अगर आपके पास भी इस तरह के कोई बच्चे हैं आपके आसपास, तो आप भी इसकी सूचना दें उन्हें और उन्हें लाभ इसका दिलाएं, ठीक है। यहाँ सर्वोच्च न्यायालय का भी नाम आ रहा है और आप सभी जान रहे हैं कि आजकल सर्वोच्च न्यायालय यानी कि Supreme Court, उच्चतम न्यायालय काफ़ी सक्रिय दिखाई दे रहा है, कई फैसले भी दे रहा है। आपने ये भी देखा है कि सरकार को एक तरह से फटकार भी लगाई जा रही है। तो इसके बारे में भी जान लीजिए। जो संविधान का भाग पाँच है, इसमें आपको Supreme Court की व्यवस्था देखने को मिलेगी। और अनुच्छेद 124 से लेकर एक सौ सैंतालीस तक आपके Supreme Court से ही संबंधित है। और भारत में Supreme Court की स्थापना आप देखेंगे 28 जनवरी 1950 को हुई थी। और इसके पहले अगर हम लोग मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो हरीलाल जे कानिया, जिन्हें आप लोग एच जे कानिया भी कह देते हैं, ठीक है। और अभी करंट में बात करें हम लोग अड़तालीसवें नाथुला पति वेंकट रमना, एन बी एन वी रमना के नाम से भी आप लोग इन्हें जानते हैं। तो Supreme Court के बारे में एक पॉइंट याद रखिएगा, ये सभी पॉइंट, क्योंकि आपके डायरेक्ट भी क्वेश्चंस कई बार प्रीलिम्स में पूछ लेता है, कई बार वनडे एग्जाम में पूछ लेता है, कई बार आप देखते हैं स्टेट PCS में भी इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें पीएम-केयर फॉर चिल्ड्रन योजना के तहत, तो इसमें योग्यता की बात करें, किन बच्चों को इसका फायदा मिलेगा उसकी अगर हम बात करें, तो जिन बच्चों ने कोविड नाइन्टीन के कारण अपने माता-पिता या फिर कानूनी अभिभावक या फिर आप देखेंगे दत्तक माता-पिता को खो दिया, वे इस योजना के लिए पात्र होंगे। यानी कि सीधा से कहने, कहने का मतलब है कि कोई माँ-बाप जिन, जिनकी डेथ हो चुकी है उनके बच्चे भी इसका फायदा उठा सकते हैं, या फिर आप देखते हैं कि अभिभावक यानी कि उनकी जो देखभाल कर रहे हो, या दत्तक माता-पिता का कहने का मतलब है जिस-, जिन्होंने एक तरह से गोद ले लिया हो, अगर उनकी भी डेथ हो गई है तो वो बच्चे भी इससे लाभान्वित हो सकते हैं। देश भर में अभी आप देखेंगे कुल पाँच सौ सतहत्तर कोविड नाइन्टीन अनाथ बच्चों की पहचान की गई है। साथ ही बाल तस्करी के मामले भी बढ़ रहे हैं, क्योंकि आप देखिए कि जब कोई इन बच्चों की देखभाल नहीं करेगा तो उन्हें एक जगह से दूसरी जगह बेचा जाएगा, समझ रहे हैं आप लोग। और ये भी मानी जा रही है कि ये संख्या पाँच सौ सतहत्तर बहुत कम है, इससे कई गुना लोग मतलब बच्चे अनाथ हुए हैं इस कोरोना महामारी के कारण, तो ये भी सुनने में आ रहा है, ठीक है। योजना की विशेषताओं की अगर हम बात करें तो दस लाख रुपए का कोष, इसमें आप देखेंगे प्रत्येक बच्चे को पीएम केयर फंड से दस लाख रुपए का कोष आवंटन, आवंटित किया जाएगा, प्रत्येक बच्चे की बात कर रहे हैं, ठीक है। इस कोष का उपयोग अठारह वर्ष की आयु के बाद अगले पाँच वर्षों तक उच्च शिक्षा की अवधि के दौरान बच्चों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मासिक वित्तीय सहायता या छात्रवृत्ति हेतु उपयोग किया जाएगा। और तेईस वर्ष की आयु पूरी करने पर व्यक्तिगत एवं व्यावसायिक उद्योग के लिए उसे एक मुश्त के रूप में कोष की राशि मिलेगी। यानी कि आप देखेंगे इसका जो दस लाख रुपया इसका अट्ठारह के बाद आपकी पढ़ाई में, या फिर आप देखेंगे तेईस वर्ष की आयु पूरे होने पर आपको कोई व्यवसाय करना है तब दी जाएगी। इन बच्चों की बात कर रहा हूं, ठीक है। अगर बच्चों की शिक्षा की बात करें तो छोटे बच्चों की शिक्षा का खर्च केंद्रीय विद्यालयों और निजी स्कूलों में उच्चतर माध्यमिक स्तर तक प्रवेश के माध्यम से वहन किया जाएगा। ये भी अच्छी बात है कि कम से कम आप देखिए हाल में ही उनकी मदद की ज़रूरत है, तो अभी से उनकी शिक्षा का ध्यान भी रखा जाएगा। इन बच्चों को उनकी उच्च शिक्षा के दौरान ट्यूशन फीस या शैक्षणिक ऋण के बराबर छात्रवृत्ति या आर्थिक सहायता भी प्रदान की जाएगी, जहां ऋण पर ब्याज का भुगतान पीएम, पीएम केयर फंड द्वारा किया जाएगा। अगर हम लोग स्वास्थ्य की बात करें तो आयुष्मान भारत योजना के तहत ऐसे सभी बच्चों को एक लाभा-, लाभार्थी के रूप में नामांकित किया जाएगा और जिसमें पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा कवर शामिल होगा। तो ये भी अच्छी बात है कि आप देखते हैं कि आयुष्मान योजना है जो भारत योजना, इसमें एक परिवार को आप देख सकते हैं पाँच लाख रुपए तक का वो उसे मतलब एक तरह से इलाज फ्री में हो सकता है, ठीक है, इस योजना के तहत।
और ऐसे बच्चों के लिए 18 वर्ष होने तक प्रीमियम राशि का भुगतान पीएम केयर फंड द्वारा किया जाएगा। ये भी अच्छी बात है। और हम बात करें पीएम केयर फंड की, तो आप जानते हैं कि कोरोना महामारी जब शुरू में आई हुई थी तब आपने देखा है कि सरकार ने इसका गठन किया हुआ था। सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी द्वारा उत्पन्न किसी प्रकार की आपातकालीन या फिर संकटपूर्ण स्थिति से निपटने हेतु आपात स्थितियों में प्रधानमंत्री नागरिक सहायता और राहत कोष, जिसे आप लोग पीएम केयर फंड के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना की थी। और पीएम केयर फंड एक सार्वजनिक धर्मांत ट्रस्ट है और जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। इस पॉइंट को याद रखिए, पूछ लेगा आपसे कि पीएम केयर फंड के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। अन्य सदस्यों के रूप में आप बात करें तो रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और वित्त मंत्री शामिल हैं इसमें। और यह कोष आप देखेंगे सूक्ष्म दान को सक्षम बनाता है, यानी इसमें राशि की सीमा निर्धारित नहीं की गई है। और आप में से अधिकतर लोगों ने देखा होगा कि इसमें काफ़ी योगदान भी दिया हुआ था, जिसके परिणाम स्वरूप बड़ी संख्या में लोग योगदान करने में सक्षम होते हैं। यह कोष आपदा प्रबंधन क्षमताओं को मजबूत करने एवं नागरिकों की सुरक्षा हेतु अनुसंधान को प्रोत्साहित करेगा और पीएम केयर फंड में किया गया योगदान कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी सीएसआर के रूप में योग्य होगा। तो ये भी आप लोग याद रखिए। एक आप यहाँ आपको याद रखना है बाल स्वराज कोविड केयर। तो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने देखभाल और सुरक्षी सुरक्षा की आवश्यकताओं वाले बच्चों की पहचान करने के लिए एक online tracking portal Bal Swaraj Covid care portal तैयार किया है और यह उन बच्चों की ऑनलाइन ट्रैकिंग और डिजिटल रियल टाइम मॉनिटरिंग के उद्देश्य से बनाया गया है, जिसे जिन्हें देखभाल और सुरक्षा की आवश्यकता है। और राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग से जरूर आपके क्वेश्चंस पूछने की पूरी संभावना रहती है। आप देखते हैं कि आपकी स्टेट PCS में भी इससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आप लोगों से बार बार इसीलिए बोलता भी हूँ कि आप लोग कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा जिस भी एग्जाम की तैयारी करें। इससे क्या होता है कि एक आपको अंदाज़ा लग जाता है कि क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जा रहे हैं, किस तरह के पूछे जा रहे हैं। आप जब क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि संगठनों से या इस तरह के जो आयोग होते हैं इनसे क्वेश्चंस हमेशा आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो अगर हम लोग राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की बात करें तो यह बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के तहत मार्च 2017 में इसकी स्थापना हुई थी और एक सांविधिक निकाय है। सांविधिक और संवैधानिक निकाय में सीधा सा अंतर आप लोग इस तरह से समझ सकते हैं कि संवैधानिक संस्था या आयोग का मतलब, निकाय का मतलब होता है कि उसका संविधान के किसी अनुच्छेद में वर्णन देखने को मिलेगा। जैसे आप लोग देख सकते हैं चुनाव आयोग क्या है, सांविधिक निकाय है या संवैधानिक? तो आप देखेंगे संवैधानिक निकाय है, ठीक है। इसी तरह आप वित्त आयोग भी देख सकते हैं। वित्त आयोग आप देखते हैं 280 आर्टिकल 280 में आपको वर्णन देखने को मिलेगा। चुनाव आयोग 324 में, अनुच्छेद 324 में इसका वर्णन देखने को मिलेगा। तो ये आप लोग याद रखिएगा।
और सांविधिक निकाय का मतलब होता है कि किसी अधिनियम के तहत इसकी स्थापना की गई है। और यह अगर हम बात करें कि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में काम करता है। आयोग का प्राथमिक कार्य यह सुनिश्चित करना है कि सभी देशों में बन रहे सभी कानून, नीतियां, कार्यक्रम और प्रशासनिक तंत्र बाल अधिकारों के परिप्रेक्ष्य में भारतीय संविधान एवं बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के अनुरूप हो। यह शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के तहत एक बच्चे बच्चे के मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के अधिकारों से संबंधित शिकायतों की जांच भी करता है और यह यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण अधिनियम 2012 के कार्यान्वयन की निगरानी भी करता है। आप देखेंगे कि देखिए बच्चों की देखभाल के लिए इस आयोग का एक तरह से गठन किया गया था कि कहीं आप देखते हैं बाल विवाह होते हैं या बच्चों की खरीद फरोख्त होती है, आप देखते हैं एक तरह से काम धंधे में भी लगा दिया जाता है। इन सभी को रोकने के लिए एक तरह से इस आयोग का गठन किया गया था। तो ये सभी आप लोग पॉइंट याद रखिए, क्योंकि आप देखते हैं कि कोरोना महामारी दो साल लगभग आप देख रहे हैं कि बीत चुके हैं अभी, समझ रहे हैं आप लोग कि एक साल बीत चुका है आपका मार्च से मार्च, और आगे तक अभी कोई मालूम ही नहीं है। अभी देखेंगे छः महीने तक तो आप समझ ही रहे हैं कि कम से कम वैक्सीन ही वैक्सीनेशन हो पाएगा। तो आप समझिए दो साल तो लगभग आपके कंप्लीट हो गए इसमें, तो इससे क्वेश्चंस बनने की पूरी संभावना भी रहेगी। इसके बारे में आप लोग याद भी रखना चाहिए।